पार्ट थ्री के स्टार्टिंग में हम देखते हैं सोरा और सुके एक साथ जा रहे होते हैं, तभी सोरा के पास उसकी दादी की कॉल आती है तो वो कॉल अटेंड करने के लिए कार से बाहर निकलती है। उसकी दादी उसे डांटते हुए कहती है कि हमें सब कुछ सच सच पता चल गया है कि तुमसे शोत्ता ने ब्रेकअप कर लिया है, अब तुम दोनों शादी नहीं करने वाले हो तो तुम गाँव वापस आ जाओ। ये सुन के सोरा कहती कि नहीं, मैं शोत्ता से शादी नहीं करूँगी, बल्कि मैं किसी और से शादी करूँगी और यहीं पर ही सेटल हो जाऊँगी। ये सुन के उसकी दादी कहती है कि तुम ज़िद मत करो, तुम यहाँ पर आ जाओ। तो वो मना करती है और अपने सामने खड़े हुए सुके से कहता है will you marry me. सुके भी उसे हाँ कर देता है। सोरा कहती है कि तुम सीरियस हो? सुके कहता है कि हाँ, अगर तुम सीरियस हो तो मैं भी सीरियस हूँ। आंटी ये बात सुन के बहुत खुश होते हैं क्योंकि उन्हें सोरा तो बहुत ही ज़्यादा पसंद थी पहले से ही। आंटी सोरा को एक टिकट देते हैं एक्वेरियम जाने के लिए सुकी के साथ। आंटी ओतो को भी एक टिकट देते हैं एक्वेरियम की ही। सोरा ओतो को टॉन्ट करते हुए कहती है कि तुम, तुम्हारी तो कोई फ्रेंड भी नहीं है, गर्लफ्रेंड भी नहीं है, तो तुम किसके साथ जाओगे। फिर हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं। नेक्स्ट डे सोरा और सुके एक साथ एक्वेरियम जाते हैं डेट पे, लेकिन वहाँ पर सोरा को कोई भी डेट वाली फीलिंग नहीं आ रही थी। तभी उसकी नज़र पड़ती है ओतो के ऊपर। ओतो एक लड़की को लेके आया होता है एक्वेरियम में घुमाने के लिए। ये देख के सोरा, सोरा को जेलिस वाली फीलिंग आती है। यहाँ पर कहीं ना कहीं वो लड़की ओतो को thank you करती है आज उसे एक्वेरियम में घुमाने के लिए ले, आन, ले आने के लिए। फिर हम देखते हैं सोरा और सुके को, जहाँ पर सुके सोरा को शादी के लिए प्रपोज करता है एक रिंग दे के। ये देख के तो सोरा बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और शादी के लिए भी हाँ कर देती है। फिर हम देखते हैं ओतो को और उस लड़की को, जहाँ पर वो लड़की ओतो से मौका देख के ही कहती है कि क्या तुम मुझे कुछ पैसे दे सकते हो। यहाँ पर ओतो को समझ आ गया था कि ये लड़की एक स्कैम है, तो वो कहते हैं क्या तुम स्कैम करने की कोशिश कर रहे हो मेरे से। ये सुन के वो लड़की तो पहले मना करती है, लेकिन बाद में मान जाती है और कहती है कि तुम बहुत ज़्यादा तेज़ हो, तुमने मुझे पकड़ लिया। ये सुन के ओतो वहाँ से जाने लगता है। तभी वो लड़की उसे रोकते हुए कहती है क्या मैं तुम्हें दोबारा कॉल कर सकती हूँ। ये सुन के ओतो तो हैरान रहता है। वो लड़की कहती है एज अ फ्रेंड जब मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी तब क्या मैं तुम्हें कॉल कर सकती हूँ। ये सुन के ओतो भी हाँ कर देता है। फिर वो लड़की कहती है कि मेरा नाम सहीरा है। नेक्स्ट हम घर का सीन देखते हैं। ओतो जब घर जाता है तो वहाँ पर सोरा उससे कहती है देखो मुझे मिस्टर सुके ने प्रपोज किया है ये रिंग दे के, और रिंग दिखाने लगती है। ओतो रिंग देख कहता है कि ये तो बहुत ही चीप रिंग है, भला इससे कोई कैसे किसी को प्रपोज कर सकता है। सोरा को तो तब उससे फाइट करने का मन कर रहा था, लेकिन वो नहीं करता क्योंकि ओतो का मूड ख़राब होता है। ओतो उससे कहता है कि आज मैं जिस लड़की से डेट पे गया था वो स्कैमर निकली, उसने मुझे कहा कि एज अ फ्रेंड क्या वो मुझे दोबारा कॉल कर सकती है। फिर दोनों ड्रिंक करते हैं। ड्रिंक करने के वक्त ओतो वहाँ पर सोरा को मैरिज के लिए कांग्रेस करता है, जो कि वो नहीं करना चाहता था, फिर भी वो कर भी किया सकता था। दूसरी तरफ आंटी और सुके रेस्टोरेंट में आए होते हैं डिनर करने के लिए। वहाँ पर सुके के पास एक कॉल आता है तो वो कॉल अटेंड करने के लिए दूसरी तरफ चला जाता है और इंग्लिश में बात करने लगता है। ये बात आंटी भी नोटिस करती है। सुके के आने के बाद आंटी सुके से पूछते हैं कि तुम किससे बात कर रहे थे इंग्लिश में, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया, लेकिन ये तो पता है कि वो एक लड़की थी।
फिर हम देखते हैं नेक्स्ट डे का सीन। नेक्स्ट डे सुबह सुबह आंटी ओतो के रूम में जाके ओतो को उठाते हुए कहते हैं कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। ओतो कहता है कि क्या? आंटी कहती है कि पता है मेरे बेटे का एक गर्लफ्रेंड हुआ करता था न्यूयॉर्क में, लेकिन उसने उसे ब्रेकअप कर लिया जापान में आने से पहले। तो मैं चाहता हूँ कि इन सब चीज़ों में सोरा ना जाए, क्योंकि मैं आ, मेरा बेटा अभी भी उस लड़की को भूल नहीं पाया है और वो लड़की भी मेरे बेटे को छोड़ नहीं रही है, छोड़ भी नहीं रही है। इसलिए मेरा बेटा चाहता है कि वो जापान में शादी करके न्यूयॉर्क जाए और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड को दिखा सके कि उसने शादी कर ली है। ये इन सब चीज़ों में मैं सोरा को नहीं घसीटना चाहता, इस वजह से तुम सोरा को कन्विंस करो ताकि वो शादी ना करे। ये सुन के ओतो कहता है कि उस मिस्टर सुके ने तो सोरा को प्रपोज भी कर दिया है एक रिंग दे के। यह सुन के आंटी कहती है उस चीप रिंग से भला कौन किसी को प्रपोज करता है। फिर वो तो सोरा से कहता है कि पता है इंग्लिश बोलना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, तो तुम न्यूयॉर्क जाने का प्लान छोड़ दो और यहीं पर ही रहो। इसके लिए सोरा तो नहीं मानती। तभी सोरा के पास उसकी दादी की कॉल आती है, तो कॉल अटेंड करती है। उसकी दादी कॉल पे कहती है कि मुझे नहीं पता था कि तुम एलिवेटर के लिए तुम किसी से शादी करोगे और ख़ुद को ऐसे बेचोगे। मैंने तुम्हारी परवरिश ऐसे नहीं की थी, तुम तो तुम्हारे मॉम से भी गई गुजरे हो। अपनी मॉम की बात सुन वो कहता है कि दादी मॉम को बीच में लाने की क्या ज़रूरत है, मुझे पता है मॉम मुझे बचपन में ही छोड़ के चली गई थी। फिर आंटी सोरा से फ़ोन लेते हुए उसकी दादी से कहती है कि यहाँ पर वो कोई भी गलत काम नहीं कर रही है, वो एक रेस्टोरेंट में काम करती है और अच्छा खासा पैसे भी कमा लेती है। जब उसका दिमाग ठंडा हो जाएगा तब वो घर चला जाएगा। ये सुन के सोरा को तो इतना पता चल गया था कि आंटी तो उसे घर भेजना चाहती है, वो मिस्टर सुके से शादी भी नहीं कर सकती और न्यूयॉर्क भी नहीं जा सकती है। जिसके बाद हम मैडम असागी को देखते हैं जो कि एक डिज़ाइनर है और अभी भी पेरिस से वापस लौटी है। फिर हम सोरा और सुके को देखते हैं, दोनों एक दूसरे से माफ़ी मांग लेते हैं और अपनी अपनी मिसअंडरस्टैंडिंग दूर कर लेते हैं कि सोरा कहती है मैं बस आपसे शादी करना चाहती थी क्योंकि आप रिच है। सुके भी कहता है कि मैं भी तुम्हारे लिए सीरियस नहीं था और माफ़ी मांग लेता है। फिर हम देखते हैं मैडम असागी अपने इंटरव्यू में बताती है कि मेरी भी कुछ साल पहले फैमिली हुआ करती थी, मैंने भी शादी की थी, लेकिन मैं अब इन सब चीज़ों के ऊपर बात नहीं करना चाहता हूँ। फिर सोरा जब घर जाती है तो वहाँ पर उसे एयरलाइन टिकट मिलती है जो कि उसके दादी ने भेजा होता है उसके लिए। ये देख उसका मूड ख़राब हो जाता है। वो तो उसको अपना नया म्यूज़िक सुनाता है जिसे सुन उसका मूड थोड़ा ठीक होता है। तो वो ओतो को लेकर एक शॉप के पास जाता है और वहाँ पर एक ड्रेस को देखने लगता है, एक वेडिंग ड्रेस को, जो कि सोरा को बहुत ही ज़्यादा पसंद थी। और वहाँ वहाँ पर ओतो सोरा से कहता है कि तुम प्लीज़ मत जाओ, यहीं पर रुको मेरे साथ। इसी के साथ ही पार्ट थ्री ख़त्म होता है। मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। और अब अगर आप लोगों ने इसके पिछले पार्ट को नहीं देखा हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दे दूंगा, चेक चेकआउट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।